आप में से कितने लोगों का यूट्यूब कमेंट आ गया कि ज्यादा पैसे नहीं इन्वेस्ट करने के लिए कुछ सस्ता बताओ। अब सस्ते stocks मतलब हमेशा खराब नहीं होता, थोड़ी मेहनत ज्यादा की जाए, शिद्दत से काम किया जाए तो you can find good stocks worth investing even below the price of 100। तो सबसे पहला तो ये सारे मैट्रिक्स ले रखे हैं गोयला ने कि जो मैं स्टॉक सिलेक्शन कर रहा हूँ, ये तो चलो मैट्रिक्स आसान है, किसी भी स्क्रीन पर डाल सकते हो। डिफिकल्ट क्या है? स्टॉक की क्वालिटेटिव एनालिसिस करना, कौन सी स्टॉक में क्या अपॉर्चुनिटीज है, क्या चल रहा है, इंडस्ट्री वाइज क्या है, और वही गोयला आज आपका काम आसान करने के लिए आ गया है। चलो, Hi guys, my name is Harsh Goila. और यार देखो, पुट द ऑब्वियस आउटसाइड, ये क्या है? ये fisdom की शर्ट पहनी है, ये क्या है? पीछे fisdom का लोगो लगा है, इसका क्या मतलब है कि गोयला fisdom के लिए बहुत सारा कंटेंट बना रहा है। And if you want this content, आपको चाहिए रेगुलर एनालिसिस यहाँ भी आपको मिलती जाए, तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, so that you don't miss out on anything, because आपको पता है यार आपकी प्रॉब्लम होगी ना, सोल्यूशन तो आपको मिलेगा ही मिलेगा इधर। अब शुरू करते हैं विद द कंपनीज, बट उससे पहले एक बहुत बड़ा डिस्क्लेमर, मैं किसी भी हालत में आपको पुश नहीं कर रहा हूँ स्टॉक्स खरीदने के लिए, ना ही हमारा इंटेंशन है आपको टिप्स देने के लिए। अपना देखो इंटेंशन भाई बहुत सिंपल है, ये है कि हम आपकी रिसर्च में आपकी हेल्प करना चाहते हैं। तो मैं आपको stocks बताऊंगा, उन पे रिसर्च बताऊंगा, रिसर्च के फैक्ट्स बताऊंगा, उन फैक्ट्स के बेसिस में अगर आपको इन stocks में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी है या नहीं करनी है, आपका वो डिसीजन मेकिंग प्रोसेस ईजियर हो सकता है, but ultimate decision making process आप पर ही है। सो प्लीज सिर्फ मेरे बोलने से इन्फ्लुएंस मत हो जाना, गोयला से आपकी हेल्प करने के लिए खुद की स्टडी करना, तब खरीदना। अब पहली कंपनी वो है जिसकी शेयर प्राइस जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं एक मैक आलू टिक्की से कम है यार। इस कंपनी की शेयर प्राइस है 47.1 पैसा। ये कंपनी है ईज माई ट्रिप, ऑनलाइन ट्रैवल एजेंसी है, हिंदुस्तान में वन ऑफ द बिगेस्ट है, नेशनल इंटरनेशनल दोनों है। ऑनलाइन ट्रैवल एजेंसी, गोयला यार कौन सी ऑनलाइन स्टार्टअप का प्रॉफिट हो रहा है तो मुझे ये बता, क्या फायदा इसमें डालने का पैसा। बट ये कंपनी ऐसी नहीं है, बिकॉज ये कंपनी फॉर्म में थी कि ऑनलाइन जो ट्रैवल एजेंसी का प्लेटफॉर्म होगा ये बी टू बी सोल्यूशन देंगे। बट अब भाई हर चीज में इनके नेटवर्क्स हैं, ऑफिसेज हैं, फ्रेंचाइजेस हैं, सो मच सो कि आपको छुट्टी पे जाना है, आप ईज माई ट्रिप पे जाओ, आपका bus, plane, cab, air ticket वो तो हो ही जाएगा, होटल्स वो तो होगा ही होगा, प्लस आपका वीजा भी हो जाएगा, एक्टिविटीज अट्रैक्शन क्या है, वहाँ के पासेस, वहाँ के tickets, end to end solution ये वेबसाइट आपको देती है। और उसमें सबसे डिफरेंट चीज क्या है, ये कंपनी शुरू हुई थी 2008 में और अभी तक प्रॉफिटेबल है। As a matter of fact travel agency है ना, पैंडेमिक में भी ये कंपनी प्रॉफिटेबल थी। This is how strong this company is. और अभी तो सुनते जाओ, बड़ी मजेदार कंपनी है। अब कंपनी ना बहुत इनोवेटिव है, कुछ ना कुछ नया करती रहती है। प्रीमियम शेयर होल्डर्स को भर भर के कैशबैक्स मिलते हैं on flights, hotels, holidays, buses, trains. Yes, तो भाई देखो इसका शेयर खरीदने में ना वो एडवांटेज तो है, बट प्रीमियम शेयर होल्डर पे, और ये ना एक अलग वीडियो डिजर्व करता है। तो अगर आप चाहते हो कि यार गोयला इस पे भी अलग सी वीडियो एक अच्छी सी बढ़िया सी बना दो, तो नीचे लिख देना ईज माई ट्रिप, गोयला समझ जाएगा आपको वीडियो चाहिए, fisdom बना देगा। आप उतर जाते हैं सीधा फैक्ट्स पे, सीधा नंबर्स पे, and trust me you are going to be pleasantly surprised by this. आइए, सबसे पहले दोस्तों फ्लाइट्स में they have grown by 65%, ये एक वेरी हाई ग्रोथ है। उसके बाद आप देखोगे होटल्स में भी इनका 121% पे ग्रोथ है, मैं ईयर ऑन ईयर आपको दिखा रहा हूं। उसके बाद ट्रेन्स, बसेस, दूसरे ट्रांसपोर्ट्स में 23% का ग्रोथ है। तो देखो यार कंपनी ना एक कंसिस्टेंट ग्रोथ कर रही है, स्ट्रॉन्ग ग्रोथ कर रही है अक्रॉस प्लेटफॉर्म्स। अब देखो चलो ग्रोथ हो रही है मान लिया, बट कंपटीशन क्या कर रहा है वो भी तो पता कर लें। तो अब करते हैं कंपेटिटिव एनालिसिस की जो इंडस्ट्री लीडर है उससे ये कितने बेटर है कितने खराब है। आइए सर, सबसे पहले आप देखोगे ईज माई ट्रिप ना एक बहुत लो कॉस्ट मॉडल में ऑपरेट करता है, इसलिए आप देखोगे कि इनके discounts are generally higher than the industry leader because they can afford to give more discounts, low cost model है। फिर एम्प्लॉय कॉस्ट आप देखोगे 0.7% है, मतलब 79% लेस है than the industry leader, 79% less. Are you seeing ये बिजनेस कितना रेवोल्यूशनरी हो सकता है जब आपकी एम्प्लॉय कॉस्ट इतनी ज्यादा कम है। उसके बाद एडवर्टाइजमेंट प्रमोशन कॉस्ट इनका कम है देन द इंडस्ट्री लीडर, इनका अदर एक्सपेंसेस भी कम है देन द इंडस्ट्री लीडर। आपको फैक्चुअली दिखा रहा है how strong this company is और कंपटीशन से भी कितनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। टूर्स और ट्रैवल मेरे हिसाब से इंडिया में अभी बढ़ता ही जाएगा, it is just on the starting edge. अब आते हैं इसके फाइनेंशियल्स में। इनकी sales growth for the past 5 years 17.75%, decent. Profit growth for the past 5 years is 39.7%, it's good. ROE is 43.97%, ROCE is 58.79% और मार्केट कैपिटल है 8,189 करोड़। ये है इस कंपनी का ग्राफ। जैसे आप देखते हो टेक्निकली ये इतना स्ट्रांग नहीं है, बट एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट में बैठा है, तो अगर लॉन्ग टर्म आप सोच रहे हो इसको यू कैन डेफिनेटली कंसिडर। अब आ जाते हैं दोस्त सेकंड कंपनी। ये कंपनी का शेयर प्राइस है सेवेंटी टू रुपीज ट्वेंटी पैसा और ये कंपनी है मार्क्सन्स फार्मा। नाम से आई थिंक काफी ऑब्वियस है, फार्मा फार्मास्यूटिकल्स में है तो इसलिए इसका नाम है मार्क्सन्स फार्मा। तो ये कंपनी करती क्या क्या है, देखो ये ओटीसी एंड प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स बनाती है, जैसे कि ये ऑन्कोलॉजी में है, गैस्ट्रोलॉजी में है, एंटीबायोटिक्स में है, एंटी डायबिटिक्स में है, कार्डियोवैस्कुलर में, पेन मैनेजमेंट, गायनेकोलॉजी, इन सब में प्रोडक्ट्स बनाती है। It's got a wide range of product portfolio. अब फार्मास्यूटिकल बिजनेस बड़ा इंटरेस्टिंग है और बहुत डिफिकल्ट भी है, बिकॉज सबसे पहली चीज इस बिजनेस में एक कंपनी को ना यार it has to constantly do R and D to create better drugs, ठीक है। फिर प्रोडक्शन कैपेसिटी भी बढ़ानी चाहिए और अगेन ये महंगी प्रोडक्शन कैपेसिटी होती है। उसके बाद इनोवेशन तो चाहिए ही चाहिए, एंड फाइनली जो बहुत क्रूशियल है, गवर्नमेंट अप्रूवल्स। अब कोई भी गवर्नमेंट बॉडी चाहे किसी भी कंट्री में हो बहुत स्ट्रांग होती है, बिकॉज भाई दवाइयां हैं जब हम खा रहे हैं तो होनी भी चाहिए स्ट्रांग, सो दैट कंपनीज में एक लीश होल्ड बनी रहे कि सब क्वालिटी प्रोडक्ट्स हैं और कोई बीमार ना पड़े। मतलब at least government can do as much as to avoid, and government regulations are very strict. ये company Marksans Pharma is doing fantastic. आइए अब सबसे पहली चीज, इनकी तीन प्रोडक्शन फैसिलिटीज हैं, ठीक है।
इंडिया, यूएस, यूके। अब जो इनकी गोवा में फैसिलिटी है उसके पास यूएसए से, यूके से, ब्राजील से, ऑस्ट्रेलिया से, इन सब की गवर्नमेंट से क्लियरेंसेस आई हुई that they can manufacture. It is a big thing. फिर जो यूएस में फैसिलिटी है एक और यूएस एफडीए से उसको अप्रूवल आ रखा है। जो यूके में फैसिलिटी है उसको यूके के रेगुलेटरी बोर्ड से क्लीन चिट मिली हुई है। This is a major growth. एक कंपनी को इतनी कंट्री से अगर क्लीन चिट मिली हुई है ना, इट शोज कंट्री स्ट्रांग है और ये इनको बहुत एक स्ट्रॉन्ग एडवांटेज देता है। अब दूसरी जगह आते हैं प्रोडक्शन कैपेसिटी। ये कंपनी इज ट्राइंग कि इनकी प्रोडक्शन कैपेसिटी बढ़ जाए। इस चक्कर में इन्होंने टेवा फार्म इंडिया प्राइवेट लिमिटेड को एक्वायर कर लिया था, जिनकी बहुत स्ट्रॉन्ग मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी थी। अब इस मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी को वो और बढ़ाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि ये मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी 1.5 बिलियन यूनिट्स पर एनम प्रोड्यूस करे। क्यों? बिकॉज ये प्रोडक्ट्स अब ईयू में भेजना चाहते हैं, कनाडा में भेजना चाहते हैं, जापान में भेजना चाहते हैं, तो मार्केट बढ़ा है। This company is aggressive and this company is putting 450 crore to start this plant. और ये एक साथ नहीं हो पाएगा, ये दो फेजेस में पूरा प्लांट क्या है, बट ये बोल रहे हैं बाय 2027 हो जाना चाहिए। अब बात आती है पैसे की। अब अगर 450 करोड़ ले रहे हैं तो लोन लेंगे क्या? नहीं, ये कंपनी ने ये बताया कि it is going to take money from खुद के अक्रूअल से, खुद के अवेलेबल कैश से, अपने बैंक बैलेंस से, कन्वर्टेबल वारंट्स देंगे। मतलब ये कंपनी डेट को अवॉइड कर रही है, दूसरे सोर्स से ज्यादा से ज्यादा पैसा इकट्ठा कर रही है, which is fantastic because majorly पैसा कंपनी खुद से ही ऑर्गेनाइज कर रही है। For investors it's a good thing. और सर अब ये देखिए, ये है मार्क्सन्स फार्मा के एमडी सीईओ। इनका तो बड़ा ही क्लियर स्टेटमेंट है कि they are very optimistic about the future. वो एक्विजिशंस करेंगे, मैन्युफैक्चरिंग और बढ़ाएंगे, अपनी स्ट्रैटेजी पे स्टिक करेंगे and overall he seems very optimistic. और ये एक्चुअली हमें इनके काम से भी दिख रहा है। और ये फैक्टर्स कंपनी को और स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। सबसे पहली चीज की जो ओवर द काउंटर है, जो ओटीसी, उसमें ये लीडिंग स्टोर ब्रांड्स में इनकी जो ब्रांड्स है ना वो सप्लाई होती हैं बड़े से बड़े यूएस रिटेलर्स को, जैसे वॉलमार्ट, वॉलग्रीन्स, क्रूगर, ये इनके ब्रांड्स होते हैं। तो ऑफकोर्स इनको जो ऑडियंस मिल रही है वो ही कितनी बड़ी है। उसकी बात है इनकी यूके में भी प्रेजेंस है, यूरोप में भी प्रेजेंस है, बिकॉज इनके पास दो सब्सिडरीज हैं, रेलॉन कैम की and Bell health care. And दोनों कंपनीज यूके में बहुत ज्यादा रिनाउंड है फॉर मेडिसिन। और यही चीज इनकी प्रेजेंस ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में भी है, जहां पे इनके पास सब्सिडरी है of Nova Pharmaceuticals. This is how strong this company is. Company दोस्त बहुत एग्रेसिवली आगे बढ़ रही है और हम भी उतनी एग्रेसिवली बढ़ते हैं इनके फाइनेंशियल्स पे। इनकी sales growth for the past 5 years is 14.21%, profit growth for the past 5 years is 83.66%, average ROE 19.67%, ROCE is 24.49% और मार्केट कैपिटल इज 3275 करोड़। और ये आप देखोगे लॉन्ग टर्म ग्राफ, आपको दिख रहा है एक बहुत नीचे की तरफ रेजिस्टेंस बनी हुई है, बट अगर इसी को आप शॉर्ट टर्म में देखोगे ना तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट में बैठा है और इसका शेयर ग्राफ ऊपर ही जा रहा है। ये टेक्निकल कॉल है, बट फंडामेंटली लॉन्ग टर्म के लिए इस शेयर में दम लग रहा है। थर्ड कंपनी वो कंपनी है जिसकी शेयर प्राइस देखो यार 95 रुपीज है, बट काम बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। काम क्या है? पैसे को यहां से लेके पैसे वहां देना, पैसे को यहां से ना पैसे देना। ये एक कैश मैनेजमेंट कंपनी है, Radiant Cash Management Services Limited. मतलब इट इज अमेजिंग और बहुत इंटरेस्टिंग होगा आपको समझने में कि ऐसे बिजनेसेस भी सर्वाइव करते हैं, जिनका काम ही है बस पैसे को संभालना, सिक्योरिटी करना, हर एक चीज, सो दैट क्लाइंट को टेंशन फ्री पता है उसके पैसे इस पॉइंट से इस पॉइंट से फिजिकल कैश चला जाएगा। इनका मेन बिजनेस काम है B to B for banks, पैसे पूरे टाइम इधर उधर करते रहते हैं, financial institutions, organised e commerce business. And again I am telling you this business is huge in the organised cash delivery market. अब आप देखेंगे सबसे पहले इनके क्लाइंट से शुरू कर रहा हूं मैं। Axis Bank, Citi Bank, Deutsche Bank, HDFC Bank, ICICI Bank, Kotak Mahindra, Standard Chartered, Yes Bank, State Bank of India, ये सब इसकी सर्विस एम्प्लॉय कर रहे हैं। मतलब आप खुद समझ सकते हो ये कितना बड़ा है। And as a matter of fact ये कंपनी ना अपनी स्पेस में मार्केट लीडर है। मार्केट लीडर की शेयर प्राइस सौ रुपए के नीचे है। सर क्या बकवास कर रहा है, मार्केट लीडर कंपनी है, मोनोपोली है और उसका शेयर प्राइस सौ रुपए के नीचे है। यस, और ये रिसर्च करने में बहुत मेहनत, बहुत टाइम, बहुत सारे स्क्रीनर्स लगते हैं। अगर आप चाहते हो कोई यही इन्फॉर्मेशन मिलती है तो आपको पता है क्या करना है, नीचे सब्सक्राइब बटन है, ठोक के दबा दो। मेरे को fisdom चैनल पे आपको तगड़ी वैल्यू मिलेगी, इसमें कोई शक की गुंजाइश है ही नहीं। अब आते हैं स्टेटिस्टिक्स, डेटा और फैक्ट्स में। ये ना मेरा फेवरेट पार्ट होता है। आइए अब सबसे पहले देखोगे इनका रेवेन्यू 25% से बढ़ गया, बहुत बढ़िया। उसके बाद इबिटा 51% से बढ़ गया है। फिर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स देख लीजिए सर, वो भी 64% से बढ़ गया है। This is how strong this company is becoming. अब देखो ये कैश मैनेजमेंट का सर आप खुद लॉजिकली सोचोगे, ये धंधा एक ही चीज में डिपेंड करता है, आपकी कितनी ज्यादा रीच है, आप कितने पिन कोड में जा रहे हो, कितने डिस्ट्रिक्ट में जा रहे हो, इंडिया के कौन कौन से एरियाज में आपकी सर्विसेज हैं, उतना ही आपको बिजनेस मिलेगा, उतना ही आप इंडिया को पेनिट्रेट कर पाओगे। अब ये देख लेते हैं, इनके pin codes have increased from 12,000 to 13,000, तो they are adding pin codes which is excellent. इनके touch points from 49,000 have come to 53,000 which is again excellent. और कैश मूवमेंट आप देखोगे इन टर्म्स ऑफ वैल्यू वो भी बढ़ गया। गोयल यार, बट तू वो बिजनेस बता रहे जो पुराना बिजनेस है यार। अब हम जा रहे हैं ऑनलाइन यार, हर चीज ऑनलाइन से हो रही है, पैसे को लगता है कि अपने पास सब कार्ड से दे रहे हैं या यूपीआई से दे रहे हैं, तो कैश जो मैनेजमेंट तू बता रहा है शायद इतनी जरूरत पड़ेगी नहीं, बिकॉज हर चीजें ऑनलाइन हो रही है। तो ये बिजनेस फ्यूचर के लिए चल भी सकता है। और सच बताऊं, मैंने यही सोचा था when I was doing research, but data कुछ और ही बता रहा है। यहाँ पे आइए, कैश इन सर्कुलेशन है वो विद टाइम सिर्फ बढ़ ही जा रहा है, और आप देखोगे 2017 से 2022 तक वो ऊपर ही जाए जा रहा है। ये वो टाइम है जब ऑनलाइन यूजेज सबसे ज्यादा हुआ है, उसके बावजूद बढ़ रहा है। बट गोला 2017 बाद इकोनॉमी भी अच्छा किया तो इसलिए हो सकता है सर्कुलेशन ऑफ कैश बढ़ गया हो। मतलब I don't think this is a good data कि तू बोल रहा है कि सर्कुलेशन ऑफ कैश आगे भी बढ़ता जाएगा। अब अगर मैं वर्ल्ड वाइड कंपेयर करूं इंडिया के कैश सर्कुलेशन को वर्सेस अदर कंट्रीज, ये तो अच्छा इंडिकेटर होगा। आइए, जैसा आप देखते हो India is at the second last position in this graph which is at 11%. तो is there scope to grow? There is a massive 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 scope to grow. And understand this, हो सकता है हमें कैश मैनेजमेंट की जरूरत ना पड़े बिकॉज एज रिटेलर्स हम इतना कैश यूज नहीं कर रहे हैं, हम ऑनलाइन जा रहे हैं विच इज ओके।
बट बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस को, ई कॉमर्स बिजनेस को, उनको तो कैश मैनेजमेंट चाहिए ही होगी and this is why this business can play a major role in it. और मार्केट लीडर तो ऑलरेडी है। अब आते हैं सर इनके फाइनेंशियल्स में। इनकी sales growth for the past 5 years is 12%, profit growth for the past 5 years is 64%, ROE is 30.61%, ROCE is 45.86% and market capital is 1022 crores. और ये कंपनी तो बस अभी सर जैन में लिस्ट हुई थी, जैन 2023 में, तो ये कंपनी बहुत ज़्यादा नहीं है अभी तो देखो निफ्टी को बीट नहीं कर रही है, क्लियरली आपको ग्राफ दिखा रहा है। और इस कंपनी में ज़्यादा टेक्निकल डेटा भी नहीं है टू स्टडी। तो अगर आप गोयला का एक्चुअल प्रेफरेंस, ये मेरा खुद का प्रेफरेंस है, इज दैट मैं तो उन कंपनी में इन्वेस्ट करना प्रेफर करता हूँ जिनका थोड़ा टेक्निकल डेटा होता है, तो स्टडी तो करना है प्राइस मूवमेंट को। इसलिए मैं एज अ पर्सन, ये सिर्फ मेरा ओपिनियन है कि मैं शायद खुद इस कंपनी को ट्रैक में रखता और 8-9 महीने कम से कम वेट करता कि मेरे पास अच्छा टेक्निकल डेटा आ जाए और तब मैं इसमें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट की सोचता। अब आते हैं दोस्त फोर्थ कंपनी पे, और ये कंपनी ना एक बैंक है, इसकी स्टॉक की प्राइस है सिक्सटी सिक्स रुपीज और ये बैंक कोई नॉर्मल बैंक नहीं है। ये बैंक तो बस अभी दिसंबर 2018 में एक एनबीएफसी और बैंक का मर्जर हुआ था, उससे ये शुरू हुआ था। गेस कर सकते हो? गेस कर सकते हो? ये बैंक है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक। इस बैंक का आपको पता है हुक्म का इक्का क्या है? वो है इसकी मैनेजमेंट, वो है इनके MD CEO mister Vaidyanathan. Mister Vaidyanathan का आपको थोड़ा हिस्टोरिक बैकग्राउंड दूं, ये अर्ली 2000 से 2009 तक थे आईसीआईसीआई बैंक के साथ and he played a very critical role कि उन्होंने आईसीआईसीआई बैंक का रिटेल बिजनेस को बिल्ड किया। 2009 टू 2010 ये थे MD and CEO of ICICI Prudential Life, और फिर उनको खुद का एंटरप्रेन्योर जर्नी स्टार्ट करना था तो वो कैपिटल फर्स्ट में आए। उन्होंने कैपिटल फर्स्ट की रेंज पकड़ी और उनके अंडर मैं आपको दिखा रहा हूँ कैपिटल फर्स्ट ने कितना अच्छा किया। कैपिटल फर्स्ट का एयूएम बढ़ा, एसेट अंडर मैनेजमेंट मतलब कितने सारे पैसे मैनेज करें वो बढ़ा, उसके बाद उनका प्रॉफिट आफ्टर टैक्स वो भी बढ़ रहा था। फिर कॉस्ट ऑफ इनकम, अब बैंक के लिए सबसे सस्ती चीज़ क्या है, किसी भी एनबीएफसी के लिए सबसे बढ़िया चीज़ क्या है कि भाई पैसे आए सबसे कम से कम ब्याज में, उसको लोन दे सबसे ज़्यादा से ज़्यादा ब्याज में, तभी तो प्रॉफिट होगा। तो कॉस्ट ऑफ इनकम जितनी अच्छी होती बेटर है। The cost of income continuously under mister Vaidyanathan Capital First की डिक्रीज ही कर रही थी, ROE was increasing, stock price तो did very well. सबसे पहले ना किसी बैंक को जज करना आप लोगे CASA, करंट अकाउंट, सेविंग्स अकाउंट। क्यों भाई? क्यों? इसलिए बिकॉज एक करंट अकाउंट और सेविंग्स अकाउंट से बैंक्स के पास पैसे सबसे कम इंटरेस्ट में आते हैं, one of the cheapest source of way to get money. इसलिए बैंक्स बड़े ऑफर्स निकालते हैं, ये कर लो, डिपॉजिट दे दो, ये करोगे तो हम आपको ये देंगे, ये अकाउंट खोलोगे तो ये देंगे। चीपेस्ट सोर्स ऑफ इनकम, और फिर जब लोन देंगे तो प्रॉफिटेबिलिटी उतनी है। कासा किसी के लिए बैंक के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है। अब मैं आपको एक आइडिया देता हूँ, एचडीएफसी बैंक का कासा इज 44%, आईसीआईसीआई बैंक का कासा इज 43.6%, ये तो बैंक स्टॉक में है ना। आईडीएफसी का आप कासा देखना चाहते हो, और जबकि ये नया बैंक है, इतना पुराना है भी नहीं। आईडीएफसी फर्स्ट का CASA is around 50% for the past 3 years. Second चीज important for any bank, NPAs, non performing asset. भाई यही तो मारता है बैंक को। होता क्या है, बैंक लोन देता है, लोन दिया, पैसे वापस नहीं आए, हो गया नॉन परफॉर्मिंग एसेट। अब जितना एनपीए कम होते हैं अच्छा है।
अब आप सोच सकते हो कि यार देखो वो तो लक के ऊपर है कि वो बंदा था और पैसे दिए, बिजनेस नहीं चला, फेल हो गया। हाँ, वो पॉसिबिलिटी है, बट बहुत बार अगर बैंक्स अपनी लेंडिंग पॉलिसी को टाइट करे, स्मार्टली प्ले करे, रेगुलेशन डाले, सिर्फ राइट कस्टमर्स को ही चूज करे ना, तो उनका एनपीए कम हो सकता है। आप देखेंगे इनका ग्रॉस एनपीए कम हुआ है, इनका नेट एनपीए 1.5 से 0.86 हो गया है, दोनों में कम हुआ है, which is a very strong news. और उसी के साथ साथ return on equity has been increasing, their return on assets has also been increasing. IDFC First Bank ऐसा बैंक है which carries a lot, a lot, a lot of potential. और आई कैन प्रॉमिस यू, जब आप खुद भी रिसर्च करोगे ना इस बैंक में, आपको खुद इतने इंटरेस्टिंग फैक्ट्स मिलेंगे, आप एकदम जोश से भर जाओगे इस बैंक में इन्वेस्ट करने के लिए अभी के अभी। आप बात करें टेक्निकल्स की, जैसे आप देखते हो, यस, ये ऑलमोस्ट अपने ऑल टाइम हाई के आसपास बैठा हुआ है और अभी थोड़ा सा नीचे है। टेक्निकली आप देखोगे it's little uncertain, but long term में it seems to be very strong. तो आप मुझे कमेंट बॉक्स बताओ कि सर कौन से stocks हैं जिसमें आप बहुत ज्यादा ऑप्टिमिस्टिक हो, जिसमें आप खुद रिसर्च करोगे और फिर खुद डिसाइड करोगे क्या खरीदना है क्या नहीं खरीदना, ठीक है। This is Harsh Goila on the Fisdom platform. Subscribe करना बिल्कुल मत भूलना।
Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.